व्लकुम बैक तो मैं डाली निसिंग आप सभी का स्वागत करती हूं आज मैं फिर आपके सामने आए हूं बहुत यह अच्छी जानकारी देने अगर आपको में जानकारी अच्छी लेगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा प्लीज मैं च काई में को फोरा स्गेैं आपको यह हमारे बलड में कम करते है तो डाबिगा यहांकि हमारे प्लड में काम करतेई जो कि जिनको डाइबेटीज है उन्हें कीवी खाना चाहिए तो उनके लिए बुफाती उप्योगी रहेगा, बहुती अच्छा रहेगा The second thing is, कि जो कीवी है वो cholesterol level को भी control करता है जिनको cholesterol की problem है वो भी कीवी खाना चाहिए, कीवी उस करना चाहिए जो कि एक वे कन्ट्रॉलो magnitude कीवी है कर दो क्रता है The third thing is, कि जो कीवी हैस मे मृटनादी मेन C पाया जाता है, कि से पाया धेanbail मैना चाहिए जो कि जुए बहुती हिस बाती ही लाबकारी होथे के दिमाग के विकास के लिए बहुत ही अच्छा होता है तो प्रेगनेंट लेडी को भी कहना चाहिए तो धलती उम्रिकी समस्या होती है जैसे की और थ्राइट जिसको अस्टेटेशन पाया जाता है जो कि हड्डियों और मांस्टेशियों की मजबूती के लिए बहुत इसमें काफी हट तक राहत मेरती है दश्थ हिंगेश की कीवी होता है जो इसमें फाइबर पाया जाता है जो पेट से रेरेटेटेटे डिकते होती है जैसे की कप्स, दर्स, पाइस जिसेकी बवासी कहते हैं पेट दर्थ इन सब की समस्याओं से छुटकारा दिलाने में कि अधिया जाता है उसको एक्टिव करने के लिए विटमिन C की ज़रुत होती है जो कि हमारे पॉलेजन को एक्टिव करता है जिससे हमारे स्किन स्मूथ ग्लोई और सॉफ्ट बनते हैं जूर्या नहीं पड़ती जो केल मुह से नहीं होते हैं जो इसको बहुत अच्छा बनाती है इसको मैं अपने डाइट में शामिल करना चाहिए और मैं पहले बता चूई कि आपको कीवी जो है इसमें विटमिन C पाया जाता है इस आप इसको खाएंगे अपने डाइट में शामिल करेंगे तो यह आपके लिए बहुत अच्छी होगी और एक और पात चूनी होगी आपने कि जब देंगो स्टार्ट हुआ है तो डॉक्तर सलाह देते हैं कि आप कीवी खाएं कीवी जो होता है प्लेटलेट की संख्या को बह बहुत अच्छी होगी अच्छी हो तो हम सभी को पनी डिएट में शामिल करना साहिए तो यह जैसे पसंद है आप ऐसी खाएं कि बना के बात में ऑसी स्वीट जिशा नाते हैं बहुत भात लग उसके सबजी में यह भुत आपको पसंदिन अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज आशे ही सपोर्ट करते हुए का स्योंगी